प्रिय हिंदी मित्रों, नमस्कार। HightechHindi परिवार में आपका स्वागत है। एक नए महत्वपूर्ण और ज़रूरी वीडियो के साथ आज हम पुनः उपस्थित हैं। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है आज का वीडियो, क्योंकि आज हम बात करेंगे व्यक्तित्व कृतित्व सीरीज के अंतर्गत मीराबाई की, भक्तिकाल की महत्वपूर्ण कवयित्री और शायद हिंदी की अगर एक संपूर्ण कवयित्री की बात की जाए, क्योंकि आदिकाल में आपको ऐसी कवयित्री देखने को नहीं मिलती हैं, तो मीराबाई उन सभी अर्थों में विशिष्ट हैं। स्त्री हैं, स्वच्छंदता का उनके काव्य में गुण दिखाई देता है, स्वातंत्र्य को वरीयता देती हैं और साथ ही साथ उन्होंने एक जो साहित्यिक कविता का जो रूप देखने को मिलता है वह विशिष्ट मिलता है। जो उसके पद हैं भक्तिकाल के, जो गीत उन्होंने लिखा है, जो मुक्तक काव्य लिखा है, वह अपने आप में विशेष है। उन सभी की चर्चा हम आज के वीडियो में करेंगे। खास बात कि आदिकाल के प्रमुख कवि अमीर खुसरो, भक्तिकाल के प्रमुख कवि तुलसीदास, विद्यापति, सूरदास, जायसी, इन सब पर HightechHindi ने व्यक्तित्व कृतित्व सीरीज के अंतर्गत वीडियो बनाया है। अगर अब तक आपने उन वीडियोज को नहीं देखा है तो मेरा एक विनम्र आग्रह है कि आपको उस वीडियो को जाकर के देखना चाहिए। कारण यह है कि अगर आप परीक्षा देने के बाद प्रश्न गलत करते हैं और उसके बाद आपको इन प्रश्नों के उत्तर इन्हीं वीडियोज़ में मिल जाते हैं, तो आपको यह जानकर कष्ट होगा कि काश मैंने इस वीडियो को पहले देखा होता। किसी भी गाइड में, किसी एक गाइड को अगर आप उठाएंगे तो HightechHindi आपको गारंटी देता है कि इतनी सारी सामग्री, इतने सारे तथ्य, इतने परीक्षोपयोगी जानकारियां आपको एक वीडियो में नहीं मिलेंगी, एक पुस्तक में नहीं मिलेंगी। ये कई सारी पुस्तकों का जब हम आपके लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज लाते हैं तो उस समय हम इसकी तैयारी करते हैं और आपके लिए एक विशिष्ट वीडियो लेकर के आते हैं। ऐसे में क्या है कि आपको इसको बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए, बार-बार सुनना चाहिए इसको, और इसके जो तथ्य हैं जो आपको अब तक नहीं पता थे उनको नोट भी करते रहना चाहिए। वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट करना चाहिए। कमेंट करेंगे आप, यह आपके लिए अच्छा होगा कि चीज़ें रिवाइज होंगी, आपकी स्मृति पटल पर वे चीज़ें बैठती जाएंगी। जो प्रश्न हम पूछेंगे उनका सही उत्तर दे करके आपको एक सेटिस्फैक्शन का भाव आपके अंदर डेवलप होगा और गलत प्रश्न का उत्तर देने पर आप एक नया प्रश्न सीखेंगे। शेयर आप इसलिए करें क्योंकि सोशल मीडिया का मंच ऐसा है कि यहाँ कोई भी सामग्री किसी से छुपी नहीं है। अगर आप अपने मित्रों के बीच इन वीडियोज़ को शेयर करते हैं, शेयर तभी करें जब आपको चीज़ें अच्छी लगें। अगर आपको चीज़ें अच्छी लगती हैं तो शेयर करने में आपका कुछ नहीं जाता है। अगर आप शेयर करते हैं तो आप हमारे लिए तो कम, लेकिन अपने मित्रों के बीच आप शुभेच्छु बनेंगे। उनको लगेगा कि कोई व्यक्ति हमारे बारे में कुछ अच्छा सोचता है, अच्छा चाहता है, उसलिए इसलिए उसने एक अच्छा वीडियो हमें शेयर किया है। तो इसके लिए आप शेयर करें और लगता है कि आपको ये वीडियो अच्छे बने हैं तो लाइक ज़रूर करें।
आज का वीडियो हम देखते हैं मीराबाई पर केंद्रित है। मीराबाई के व्यक्तित्व और कृतित्व की हम बात करेंगे। भक्ति काल के आदिकाल के अन्य विद्वानों की तरह, अन्य कवियों की तरह, अन्य साहित्यकारों की तरह मीराबाई एक कवयित्री के रूप में इनका भी जन्म और मृत्यु काफ़ी विवादित है। परीक्षा में पूछा जाता है, लेकिन अलग-अलग विद्वानों ने इसे अलग-अलग माना है। जन्म इनका चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी और मृत्यु पंद्रह सौ सैंतालीस ईस्वी बताई जाती है। जन्म स्थान मेड़ता के निकट कुड़की, जो पाली राजस्थान में पड़ता है, या चौकड़ी मेड़ता भी कई जगह लिखा मिलता है, में राठौड़ वंश की मेड़तिया शाखा में हुआ था। राव दूदा इस शाखा के प्रवर्तक थे और मीरा के दूदा के पुत्र राव रत्न सिंह की पुत्री थी मीराबाई। मीरा दो वर्ष की भी नहीं हो पाई थी कि उनकी माता का देहांत हो गया था। राव दूदा जो उनके दादाजी थे उन्हें लेकर के मेड़ता चले आए थे। स्वयं वैष्णव थे, साधु संतों का सत्संग उनके घर में हुआ करता था और इस परिवेश का मीरा के जीवन पर विशेष प्रभाव पड़ा। बाल बाल्यकाल से ही मीरा जो है कृष्ण भक्ति के प्रति उन्मुख हो गई थी। बाद के दिनों में इनका विवाह होता है राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र जो है कुंवर भोजराज के साथ। कुंवर भोजराज उनके पति थे, लेकिन यह कुंवर भोजराज का असामयिक निधन हो जाता है किन्हीं कारणों बस, उसके ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य होंगे, उन पर बात करना जरूरी नहीं है। कुंवर भोजराज की मृत्यु के बाद, कुंवर भोजराज की मृत्यु तब होती है जब उनके विवाह को मात्र सात वर्ष होते हैं। ऐसे में बाद के दिनों में वहाँ राजस्थान में एक प्रथा चल रही होती है जो कुप्रथा के रूप में होती है, सती प्रथा। और ऐसे में मीरा से भी सामाजिक आग्रह ऐसा होता है कि वे सती हो जाएं, लेकिन मीरा ऐसी चीज़ों का नकार करती हैं क्योंकि बाल्यकाल में जो कृष्ण की प्रेम बोल बेली उनके मन में फूट चुकी थी वह इस वातावरण में और बड़ी हो गई थी। साधु संतों के साथ सत्संग पूजा पाठ में वे अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत करने लगी थी। इस प्रकार ये जो उनके सारे के सारे कृत्य थे वे कहीं ना कहीं समाज को, उनके परिवार को और जिस वंश से, जिस परंपरा से वह आती थी वहाँ पर एक राज, एक चुनौती के रूप में था। उनके जो कार्य थे मीराबाई के, वे उन लोगों के लिए एक चुनौती भरे कर्म थे, क्योंकि उस समय स्त्रियों को जो है पर्दा प्रथा में रखा जाता था, उनको दबा करके रखा जाता था। सामाजिक स्वातंत्र्य का वह रूप नहीं था जो आज स्त्री विमर्श में जिसकी बात की जाती है और जिसको खोजते खोजते स्त्री विमर्शकार मीराबाई तक भी पहुंच जाते हैं। पुत्र वधू का जो स्वच्छंद आचरण था वह राज परिवार को कैसे सह हो सकता था। राणा के जो उत्तराधिकारी थे विक्रम विक्रम सिंह, उन्होंने तरह तरह की यातनाएं मीराबाई को देनी शुरू कर दी। कई बार विष का प्याला दिया गया, कई बार पिटारी में सांप भेजे गए, सामंत महाजनों के द्वारा उन्हें परेशान करने का प्रयास किया गया। लेकिन कहते हैं ना कि जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, मीरा का बाल बाका नहीं हुआ। लेकिन इतनी प्रकार की मानसिक और सामाजिक राजनीतिक यंत्रणाओं को झेलने के बाद मीरा ने राजस्थान का और राज परि-, परिवार का परित्याग करने का निश्चय ले लिया और वे बाद के दिनों में वृंदावन चली गई, जहां उनकी शास्त्र प्रणेता जीव गोस्वामी से भेंट होती है। वृंदावन से बाद में वे द्वारिका चली जाती हैं और रणछोड़ के मंदिर में वे भजन कीर्तन करने लगती हैं। बाद के दिनों पर वहीं उनकी मृत्यु हो जाती है।
गुरु जो है कहीं कहीं मीरा के गुरु के रूप में संत रविदास का या रैदास का नाम मिलता है और एक पंक्ति भी मिलती है कि गुरु मिलिया रैदास दीन्ही ज्ञान की गुटकी। तो इस प्रकार प्रश्न ये परीक्षा में पूछा जाता है कि मीराबाई के गुरु का क्या नाम था। मीराबाई के गुरु का नाम संत रैदास या संत रविदास था। मृत्यु स्थान रणछोड़ मंदिर द्वारका था। एक दोहा ऐसा भी मिलता है जिसमें अपनी सामाजिक यंत्रणाओं से दुखी होकर मीराबाई ने पत्राचार किया था गोस्वामी तुलसीदास से, और उसमें उन्होंने लिखा था, स्वाति श्री कुलभूषण दूषण हरण गुसाई, बारह ही बार प्रणाम करहूँ अब हरहूँ शोक समुदायी। उन्होंने कहा था उन्हें बड़ा कष्ट है और यह कष्ट कैसे दूर हो, इसके बारे में उनको कुछ सुझाव दीजिए। और मीरा के पत्र के जवाब में तुलसी ने एक पद लिख करके भेजा था, जो पद बाद के दिनों में विनय पत्रिका में संकलित हुआ। विनय पत्रिका में आपको यह पद मिलेगा। यह पंक्ति परीक्षा में इसी रूप में पूछी जाती है कि स्वाति स्त्री तुलसी कुलभूषण दूषण हरण गुसाई, बारह ही बार प्रणाम करहूँ अब हरहूँ शोक समुदायी। पंक्ति किसकी है? तुलसी लिखा होने से कई बार ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है, क्या यह तुलसी की पंक्ति है, क्या यह भूषण की पंक्ति है? जी नहीं, यह मीराबाई की पंक्ति है जो उन्होंने तुलसी से पत्राचार के समय लिखा था। और तुलसी ने क्या लिखा जवाब में? जाके प्रिय न राम वैदेही, जिसके प्रिय राम और वैदेही जनक की पुत्री सीता ना हो, ऐसे को सो नर तजिए, उस नर को त्याग कर देना चाहिए, बैरी के समान, शत्रु के समान, यद्यपि परम से नहीं, वह कितना भी आपका प्रिय क्यों ना हो। तो इस प्रकार का पत्राचार इन दोनों के बीच में हुआ है, ऐसे प्रमाण साहित्य में मिलते हैं। मीराबाई की प्रमुख पंक्तियों की अगर बात की जाए तो अनेक विद्वानों ने मीरा की अनेक रचनाएं बताई हैं, फिर भी Hindi साहित्य का इतिहास लिखने वाले आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मीरा के कुल चार महत्वपूर्ण पुस्तकें बताई हैं। नरसी जी का मायरा, गीत गोविंद का टीका, राग गोविंद और राग सोरठ के पद। परीक्षा में अक्सर यही पूछे जाते हैं, तो इनको मैंने रेड भी किया है, ये आपको याद होने चाहिए। नरसी जी का मायरा, गीत गोविंद का टीका, राग गोविंद और राग सोरठ के पद, मलार राग, मीरा की गरबी, नरसी मेहता की हुंडी और स्फुट पद, ये भी कई कई पुस्तकों में मिलते हैं। अगर परीक्षा में पूछा जाता है तो आप इसके भी उत्तर देंगे कि ये मीरा की रचनाएं थी। सभी संकलित रचनाएं मीरा की मिलती हैं मीरा के पद नाम से। मीरा का जो संपूर्ण काव्य है, यदि आप उसका गहन अवलोकन करते हैं तो आपको पता चलता है कि राजसत्ता, पुरुष सत्ता, लोकरूढ़ी, कुलीनता के विरुद्ध विद्रोह का स्वर उनके संपूर्ण काव्य में देखने को मिलता है। सामाजिक परिप्रेक्ष्य जो है उसमें आपको ये चीज़ देखने को मिलती है। अगर भक्ति परिप्रेक्ष्य से आप देखेंगे तो मीरा के काव्य में भक्ति भावना देखने को मिलती है, माधुर्य देखने को मिलता है, संयोग वियोग के पद देखने को मिलते हैं। लेकिन सामाजिक अर्थों में अगर मीरा के काव्य को लिया जाए तो राजसत्ता, पुरुष सत्ता, लोकरूढ़ी, कुलीनता के विरुद्ध विद्रोह का स्वर दिखाई दिखाई देता है।
तो मीरा की जो भक्ति थी उसका जो भाव था वह माधुर्य भाव की भक्ति थी। मीरा की भक्ति माधुर्य भाव की थी और प्रमुख स्वर जो था वो विप्रलम्ब श्रृंगार का था। ये महत्वपूर्ण बात है, परीक्षा में पूछा जा सकता है कि मीरा के काव्य का स्वर कैसा था, तो वो विप्रलम्ब श्रृंगार का था। भाषा के रूप में मुख्यतः राजस्थानी ब्रज के साथ साथ पंजाबी गुजराती के शब्द भी मिलते हैं। विभिन्न राग रागनियों का प्रयोग देखने को मीरा के काव्य में मिलता है। राजस्थानी और ब्रज ये मुख्यतः दो देखने को मिलती हैं। गुजराती के पद भी बहुत देखने को मिलते हैं। मीरा का जो प्रेम है वह स्वकीय प्रेम है। किस प्रकार का प्रेम है? स्वकीय प्रेम है। ये चीज़ हमने आपको संक्षेप में बताने का प्रयास किया है कि भाषा राजस्थानी मिश्रित ब्रज है, गुजराती और खड़ी बोली का भी प्रयोग देखने को मिलता है। काव्य के रूप में मुक्तक काव्य है। संप्रदाय, ये महत्वपूर्ण बात है। कई बार इनको वैष्णव संप्रदाय से जोड़ा जाता है, कई इनको संत कहते हैं, कई भक्त कवि कहते हैं, लेकिन मीरा इन सबसे निरपेक्ष थी। मीरा को किसी भी प्रकार के सर्टिफिकेशन की जरूरत नहीं थी और जो उनको समझ में आया उस रूप में उन्होंने अपनी गिरधर गोपाल की आराधना करके अपना जीवन व्यतीत किया था। तो मीरा भक्ति काल के निरपेक्ष कवियों में गिनी जाती हैं। उनकी प्रेम की साधना जो थी वह स्वकीय प्रेम साधना थी और वे लिखती हैं कि जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। वह प्रभु को पतिव्रता की सेज पर पधारने का आमंत्रण भी देती हैं, उसके स्वागत में कुलवधु की तरह श्रृंगार भी करती हैं। गोविंद से लुक छिप कर प्रेम नहीं किया था उन्होंने, बल्कि ढोल बजाकर प्रेम देकर खरीद कर उनको मोल लिया था। उनके प्रेम में कहीं भी उच्छृंखलता नहीं मिलती। अभिदा अभिजात्य को वह छोड़ चुकी थी, ये बात हमने आपको पहले बताई, पर अभिजात के जो तत्कालीन गुणों को उन्होंने नहीं छोड़ा था। अपने को वह बराबर गिरधर की दासी कहती थी। गिरी गिरधर गोपाल को मीरा प्रभु के रूप में स्मरण करती थी। इस समय पत्नी को दासी और पति को प्रभु के रूप में नहीं कहा जाता था। मीरा ने तो वास्तविक जीवन में उसका तिरस्कार कर दिया था, पर स्मरण रखना चाहिए कि वे भक्त कवि थी। सामंती अभिजात्य को झटके में तोड़ डालने वाली मीरा के काव्य में अभिजात्य का संयम देखने को मिलता है। प्रिय के प्रति उनका जो प्रेम है वह सामान्य मानवीय मर्यादा का उल्लंघन नहीं करता। ये खास बात है, जैसा कि आपको विद्यापति के काव्य में कई बार देखने को मिलता है। कृष्ण भक्ति कवियों की तरह न आलिंगन, परिडंबर की मुद्राएं हैं और न अतिरंजनापूर्ण संयोग श्रृंगार देखने को मिलता है। जो कुछ है बहुत मर्यादित है, उनका संयोग वियोग बहुत कुछ निजी और पारिवारिक सा है। मीरा के संबंध में बच्चन सिंह का कहना है, आलोचक बच्चन सिंह ने मीरा के संबंध में लिखा है कि मीरा की लोकप्रियता का पहला कारण ऊंचे कुल का त्याग करके साधुओं, संतों, भक्तों के बीच सामान्य जन के स्तर पर भक्ति भाव की अभिव्यक्ति। दूसरा कारण है संप्रदाय निरपेक्षता।
और तीसरा कारण है ऐसी भाषा का प्रयोग जो लोक में रची बसी थी। अब यही प्रश्न कथन कारण के रूप में आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा, या यूं भी पूछा जा सकता है कि मीरा के काव्य की प्रमुख विशेषताएं क्या थी। तो पहली विशेषता के रूप में आपको बताया गया है कि इन्होंने अभिजात्य का या ऊंचे कुल का त्याग कर दिया था। दूसरा कारण ये संप्रदाय निरपेक्ष थी और तीसरा कारण कि लोक भाषा का इन्होंने अपने काव्य में प्रयोग किया था। बच्चन सिंह ने कहा है मीरा के संबंध में कि मीरा के प्रत्येक पद में गिरधर नागर का स्मरण किया जाता है। प्रश्न होता है कि कृष्ण को अन्य कवियों ने कन्हैया, वंशीधर, नंदनंदन, श्याम सुंदर आदि नामों से याद किया है, केवल मीरा ने ही गिरधर नागर को प्रियतम के रूप में क्यों याद किया है? ये प्रश्न जो है बच्चन सिंह के दिमाग में उठता है कि मीरा इकलौती हैं जिन्होंने गिरधर नागर के रूप में कृष्ण को याद किया है। नागर से आशय अभिजात से है और गिरिधर जो है ये ये प्रियतम के रूप में याद करने के लिए एक उन्होंने अनोखा जो है नाम निकाला। मीरा के संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पंक्ति परीक्षा में अक्सर पूछी जाती है कि मीरा की उपासना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं मीरा की उपासना माधुर्य भाव की थी, अर्थात वे अपने इष्ट देव श्री कृष्ण की भावना प्रियतम या पति के रूप में करती थी। पहले कहा जा चुका है कि इस भाव की उपासना में रहस्य का समावेश अनिवार्य है। इसी ढंग की उपासना का प्रचार प्रसार सूफी भी कर रहे थे, अतः उनका संस्कार भी इन पर कुछ अवश्य पड़ा। अब देखिए, यहाँ देखने वाली बात यह है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इशारा है कि मीराबाई पर सूफी साधना का थोड़ा बहुत प्रभाव पड़ा था। अब परीक्षा में यही प्रश्न बना दिया जाए कि किस आलोचक ने यह माना है कि मीरा पर सूफी साधना का प्रभाव था और उसमें तीन नाम अन्य देकर के एक नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल का रखा जाए तो उत्तर सही होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मीरा के संबंध में कहा कि जब लोग इन्हें खुले मैदान मंदिरों में पुरुषों के सामने जाने से मना करते थे तब वह कहती थी कि कृष्ण के अतिरिक्त और पुरुष है कौन जिनके सामने लज्जा करूं। मीरा का नाम भारत के प्रधान भक्तों में है और इनका गुणगान नाभाजी, ध्रुवदास, व्यास जी, मलूकदास आदि सब भक्तों पर सब में प्रेम की तल्लीनता के समान रूप में पाई जाती है, ऐसा मानना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। ये कथन परीक्षा में बहुत बार पूछे जाते हैं, इसलिए आप इन पर जरूर ध्यान दें। बार बार सुनने से ये चीज़ें अपने आप आपको याद हो जाएंगी। मीराबाई पर केंद्रित अनेकानेक पुस्तकें लिखी गई हैं, लेकिन कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें जो परीक्षा में पूछी जाती हैं, मीरा का काव्य नाम की पुस्तक लिखा है विश्वनाथ त्रिपाठी ने, बहुत महत्वपूर्ण है। मीरा का जीवन नाम की पुस्तक लिखी है अरविंद सिंह तेजावत। अगर आप मीरा पर आने वाले दिनों में रिसर्च करना चाहते हैं, शोध करना चाहते हैं, एमफिल करना चाहते हैं, तो ये पुस्तक बहुत महत्वपूर्ण हो सकती है। अरविंद सिंह तेजावत की पुस्तक मीरा का जीवन। मीरा संचयन नंद चतुर्वेदी ने किया है। मीरा और भक्ति कि आध्यात्मिक अर्थनीति ये कुमकुम संगारी की पुस्तक है, मीरा मुक्ति की साधिका मीराकांत की पुस्तक है और मीरा ग्रंथावली दो भागों में निकाला है प्रोफेसर कल्याण सिंह शेखावत, राजस्थान के हैं, राजस्थान ग्रंथ अकादमी से निकला हुआ है ये। मीरा ग्रंथावली भाग एक और दो प्रोफेसर कल्याण सिंह शेखावत ने निकाला है। बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप इस वीडियो को ध्यान नहीं देते हैं, इन प्रश्नों को पढ़ते नहीं हैं, तो आप बताएं कि आपके प्रश्न कैसे सही होंगे। बहुत महत्वपूर्ण है ये सभी के सभी तथ्य। मीरा का काव्य विश्वनाथ त्रिपाठी, मीरा का जीवन अरविंद सिंह तेजावत, मीरा संचय नंद चतुर्वेदी, मीरा मुक्ति की साधिका मीराकांत और जो है मीरा ग्रंथावली भाग एक और दो प्रोफेसर कल्याण सिंह शेखावत। मैनेजर पांडे ने भी मीरा के संबंध में विशेष बात कही है। उन्होंने कहा है कि भक्ति काल के कवियों में मीरा का प्रेम सबसे अधिक सहज, उत्कट और विद्रोही है। उनको प्रेम की अभिव्यक्ति के लिए किसी बिचवाई की जरूरत नहीं है। न कबीर की तरह रूपकों की जरूरत है, न जायसी की तरह लोक कथा की और न सूर की तरह गोपियों की। वहाँ सीधा एवं प्रत्यक्ष प्रेम निवेदन है, निर्भय और निर्द्वंद आत्म अभिव्यक्ति है, ऐसा मानते हैं मैनेजर पांडे। तो ये मैनेजर पांडे का भी कथन बहुत महत्वपूर्ण है, खास करके एनटीए NET-JRF के मित्रों के लिए। मैनेजर पांडे ने आगे लिखा है कि मीरा का जीवन और काव्य उस काल के अन्य भक्त कवियों की स्त्री संबंधी मान्यताओं का प्रतिकार है और साथ ही साथ प्रत्युत्तर भी है। संकल्प और आस्था के साथ अपनी अस्मिता और स्वतंत्रता के लिए संघर्षशील अबला भी पुरुष प्रभुत्व के लिए चुनौती बन सकती है। ये बात हमें मीरा के काव्य को पढ़ने, समझने और देखने के बाद मिलता है। Hindi काव्य भक्ति भक्ति काव्य और Hindi आलोचना पुस्तक किसकी है? मैनेजर पांडे की, जिसमें उन्होंने मीरा के संबंध में यह बात लिखी है। Hindi साहित्य में मीराबाई को लेकर के जो उनकी पंक्तियां हैं परीक्षा में बहुत पूछी जाती हैं और उन पंक्तियों को आपको जानना जरूरी है। भजन करास्या सती न होश्या मन मोह्यो घन नामी, ये राजस्थानी में देखिए पंक्ति है। हेरी मैं तो दर्द दीवानी मेरो दर्द न जाने कोई, ये भी राजस्थानी की पंक्ति है। बसो मेरे नैनन में नंदलाल या बिरहिन बावरी सी भई ब्रज की पंक्ति है। मन रे परसी हर के चरण देखे, ये पंक्ति, या घायल की गति घायल जाने, ये खड़ी बोली की पंक्ति है। जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई ब्रज की है और जोगी मत जा मत जा, ये पंक्ति क्या है? खड़ी बोली की है। तो इस प्रकार जो भाषाई विविधता है वो हमें लोक का जो रस है, लोक का जो रंग है, वो हमें मीराबाई में देखने को मिलता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें थी मीरा के संबंध में। बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है ये परीक्षा के लिए। आप हमें बताएं कि व्यक्तित्व कृतित्व सीरीज के कौन-कौन से वीडियो आपने देखे, उनमें क्या आपको अच्छा लगा। अगर मीरा से संबंधित कुछ तथ्य छूट गए हैं तो आप उनको कमेंट करके लिख सकते हैं, बता सकते हैं। और इस वीडियो से आपको किस प्रकार लाभ होगा इस संबंध में भी आपको कमेंट बॉक्स में जाकर के लिखना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को ये वीडियो आप शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें, ताकि हम और बेहतर जानकारी आप लोगों के लिए ला सकें।
HightechHindi सिर्फ Hindi के लिए तत्पर है, प्रामाणिक और अद्यतन जानकारी आपको देने के लिए प्रयासरत है। Hindi विषय से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या, कोई प्रश्न, कोई सुझाव या सहयोग हो तो आप हमें लिख सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, हम उनका समुचित उत्तर देने का प्रयास करेंगे। अगला वीडियो लेकर के हम बहुत शीघ्र आ रहे हैं, कमेंट जरूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।